पितृपक्ष शुरू होते ही पिंडदान और तर्पण के लिए तीर्थयात्रियों के पहुंचने का सिलसिला शुरू हो गया है। माना जाता है कि पितृपक्ष के समय पितृदेव धरतीलोक पर आते हैं और प्रेम सहित अर्पित प्रसाद को ग्रहण करते हैं, प्रसन्न होकर आशीर्वाद भी देते हैं। पितृपक्ष का प्रारंभ आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि से होता है, इसलिए इसकी शुरुआत अठारह सितंबर से होगी। शांडिल्य जी महाराज का कहना है कि पितृपक्ष इस साल आश्विन कृष्ण प्रतिपदा तिथि अठारह सितंबर को सुबह आठ बजकर इकतालीस मिनट के बाद से शुरू हो रही है, तो पितृपक्ष भी कल से ही शुरू है। पितृपक्ष में किए जाने वाले तर्पण, पिंडदान, श्राद्ध आदि कर्म भी बुधवार से ही होंगे। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष की अवधि में पितर अपने परिवार के सदस्यों से मिलने के लिए पृथ्वी लोक पर आते हैं और उनके साथ समय बिताते हैं। इसलिए पितृपक्ष में तर्पण, पिंडदान और श्राद्ध कर्म का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। शांडिल्य महाराज का कहना है कि श्राद्ध कर्म का संगम में अलग महत्व है। ऐसी मान्यता है कि सब तीर्थ के तीर्थ प्रयागराज में जो अपने पितरों का पिंडदान करते हैं उसे सीधा पितरों को प्राप्त होते हैं।
देखिए, पितृपक्ष प्रारंभ हो रहा है, जो कि इस बार दो दो दिन लोग माने हैं, तो हम लोग ज़्यादातर सनातन संस्कृति को जो मानते हैं, ज़्यादातर उदया तिथि से मानते हैं, इसलिए अट्ठारह तारीख से जो है पितृपक्ष को माना जाएगा पूर्णता रूप से। और इस बार कुंभ मेला लग रहा है, तो ज़्यादा से संख्या में लोग पहले से ही निकल के जो है अपने पितरों का पिंडदान कर रहे हैं। विष्णु मुख प्रयाग, विष्णु नाभि काशी, विष्णु चरण गया ब्रह्म कपाली बद्रीनाथ, सर्वप्रथम यहाँ पर आते हैं, विष्णु मुख में पिंडदान करते हैं। दूसरा पिंडदान काशी में होता है, विष्णु नाभि काशी में। तीसरा पिंडदान विष्णु चरण गया में होता है। चौथा पिंडदान बद्रीनाथ में होता है। तो चारों जगह पिंडदान करते हैं लोग। अब पिंडदान करके अपने घर पे भागवत सुन के और ब्राह्मण भोज और शाह भोज करके जो है अपने पितरों को खुश करते हैं। प्रत्येक वर्ष जितने लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आते हैं, क्योंकि अपने भारतवर्ष में एक सौ पैंतालीस करोड़ की जनसंख्या है, जिसमें हिंदुओं की संख्या सौ करोड़ के ऊपर है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते हैं, यहाँ पर भी पिंडदान करते हैं, हरिद्वार में भी करते हैं, गंगा जहाँ जहाँ पर हैं, जी गंगा जहाँ जहाँ पर वहाँ पिंडदान करते हैं। मगर प्रयागराज का सबसे ज़्यादा महत्व है, क्योंकि इसको विष्णु मुख माना गया। जब तक आप विष्णु मुख में नहीं डालेंगे, विष्णु नाभि में नहीं जाएगा, काशी में नहीं जाएगा, और जब तक नाभि नहीं जाएगा तो जो है पैर पे नहीं जाएगा। तो विष्णु चरण को भी महत्व देते हैं। बहुत से लोग सीधे प्रयाग आकर करके सीधे गया जाते हैं, बहुत से लोग प्रयाग काशी गया करके जाते हैं।
वही श्राद्ध कर्म को लेकर पुरोहितों में थोड़ी सी मायूसी है, क्योंकि इस समय यहाँ पर गंगा यमुना उफान पर हैं और तीर्थ पुरोहित अपना सारा सामान लेकर इधर उधर भाग रहे हैं। इनको परेड मैदान में ही कर्मकांड कराना पड़ेगा, क्योंकि इनका मानना है कि कर्मकांड संगम किनारे होता है, लेकिन इस समय पूरा संगम जलमग्न होने के कारण उनका सारा सामान परेड मैदान पर आ गया है। इस बार यहीं पर सारे कर्मकांड किए जाएंगे। कितने यजमानों ने यहाँ आने का प्लान कैंसिल कर दिया है और हम उनकी इस बार ऑनलाइन ही श्राद्ध तर्पण करेंगे।
और सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार जो यहाँ पर जो पितृ पक्ष मनाया जाएगा उसमें अभी मुझे दो चार फोन आ चुके हैं। गंगा जल बढ़ने की वजह से का, काफ़ी लोगों ने अपना जो है आना पोस्टपोन कर दिया है। उस, उसमें कुछ लोग ऐसे हैं कि जो ऑनलाइन पिंडदान करेंगे, तो वो हम लोग यहाँ के तीर्थ पुरोहित समाज जो है उनको ऑनलाइन भी जो है पिंडदान कराएगा। जो भी हो सकता है हम लोग अपने यात्री को सहयोग पूरा करेंगे।